Hello friends, स्वागत है आपका अपना YouTube channel competitive guider में। Competitive guider चैनल के माध्यम से हम लोग Hindi sahitya Ka saral itihas जो Vishwanath tripathi जी के द्वारा लिखा गया उस पुस्तक का हम लोग विश्लेषण कर रहे हैं, जिसमें धीमे धीमे आज हम लोग आगे बढ़ते हुए आज तीसरे वीडियो पर पहुंच चुके हैं। अभी से पहले दो वीडियो अपलोड किया जा चुका है, अगर आप लोग वे दो वीडियो नहीं देखें तो चैनल के प्लेलिस्ट पर जाएं और वे दो वीडियो को अवश्य देखें ताकि आगे का जो सीरीज है आपको अच्छे तरीके से समझ में और डिटेल से समझ में आए। तो आज का हम लोगों का जो सीरीज चलेगा वह भक्ति काल से चलेगा। अभी से पहले आदिकाल का वीडियो अपलोड किया जा चुका है और यह जो पुस्तक है वह UGC, TGT, PGT, degree college एवं अन्य समस्त प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए यह बहुत प्रमाणिक पुस्तक है। इससे प्रश्न बनते ही बनते यहाँ से आप सब्जेक्टिव के फॉर्म में देखें और ऑब्जेक्टिव कन्वर्ट करके यहाँ पे आपको सिखाया जाएगा कि किस तरह से आप ऑब्जेक्टिव इससे क्वेश्चन को बना सकते हैं। तो चलिए आज का सेशन शुरू करते हैं। आज का सेशन हम लोग शुरू करने जा रहे हैं जो भक्ति काल से है। तो यहाँ से आपको दिखाई दे रहा है कि भक्ति के उदय का सामाजिक आधार, आखिर भक्ति के समय का जो सामाजिक उधार आया वह किस तरीके से आया, किस प्रकार से आया, तो यहाँ पे आज हम लोग देखने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं। कहता है कि भक्ति काव्य, देखिए यहाँ से कहा गया कि भक्ति जो काव्य है, यहाँ से जो भक्ति का उदय देखेंगे वो भक्ति का उदय आखिर समाज में किस आधार पर इसका सामाजिक आधार आया। तो चलिए आज शुरू करते हैं। कहता है कि भक्ति काव्य भक्ति आंदोलन पर आधारित है। यह आंदोलन सामाजिक और वैचारिक है। भक्ति में धर्म साधना का नहीं, भावना का विषय बन गया है। देखिए यहाँ से आपको कहा गया कि भक्ति काव्य जो है वो भक्ति आंदोलन पर आधारित है और यह आंदोलन सामाजिक और वैचारिक है। यह जो आंदोलन है वह सामाजिक और वैचारिक है। भारत में धर्म साधना का नहीं, भावना का विषय बन गया है। ध्यान रखेंगे ये सभी आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट नहीं, आप सिर्फ समझते चलें। जहाँ पे आपको इंपॉर्टेंट लगेगा वहाँ पे हम बोलेंगे, आप नोट कर लेंगे। तो चलिए यहाँ से आगे की ओर बढ़िए तो कहता है कि इसलिए उसे धर्म का रसात्मक रूप कहा जाता है। हिंदी भक्ति साहित्य की परंपरा महाराष्ट्र के संत नामदेव से मिलने लगती है। ये पॉइंट्स आप नोट कर लेंगे, ये पॉइंट्स आपको नोट करने हैं कि यह जो परंपरा मिलती है हिंदी में भक्ति साहित्य की, वह महाराष्ट्र के संत नामदेव से मिलने लगती है। संत नामदेव का जो जन्म होता है वह जन्म होता है बारह सौ सड़सठ में हुआ था, ये भी आपको याद रखने हैं। संत नामदेव ने हिंदी में भी रचनाएँ की। भक्ति काव्य धारा के अंतर्गत हिंदी में कबीर आते हैं, जयसी जायसी, सूर आते, सूरदास जी आते हैं, तुलसी आते हैं, रैदास आते हैं, मीरा जैसी महान प्रतिभाओं ने रचनाएं की है। इन्हीं की रचनाओं के कारण भक्ति युग को हिंदी साहित्य का स्वर्ण युग कहा गया है। आपके लिए एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट आप यहाँ से नोट कर लेंगे कि भक्ति युग को भक्ति युग को हिंदी साहित्य का स्वर्ण युग कहा जाता है। ध्यान रखेंगे, ये पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए आगे की ओर बढ़िए। कहता है कि प्रश्न यह है कि भक्ति आंदोलन का सामाजिक ऐतिहासिक आधार क्या था।
पंडित रामचंद्र शुक्ल के अनुसार भक्ति भावना का कारण भारत में आक्रमणकारी मुसलमानों की विजेता होना है। आप ध्यान रखेंगे, रामचंद्र जी शुक्ल के अनुसार यह कहा जाता है कि भक्ति भावना का जो कारण भारत में आया वह मुसलमानों के विजेता होने के कारण आया। जिस तरीके से मुसलमान भारत में जीत रहे थे आक्रमण करके, और वे जब विजेता बन रहे थे तो हिंदू धर्म या जो भी धर्म है उसको ताड़ ताड़ करके एक नए धर्म की शुरुआत कर रहे थे। तो यहाँ से ये रामचंद्र शुक्ल जी का ऐसा मानना है। वे यह तो वह यह तो मानते थे कि भक्ति आंदोलन का सूत्रपात दक्षिण भारत में हुआ, लेकिन उनका विचार था कि अपने पौरुष से हताश हिंदू जाति के लिए भगवान की भक्ति और करुणा की ओर ध्यान ले जाने के अतिरिक्त दूसरा कोई मार्ग था ही क्या, क्या मार्ग ही क्या था। ये कहते हैं कि एक तरफ तो अगर हम लोग बात करें तो इसका जो भक्ति आंदोलन का जो सूत्रपात होता है वह दक्षिण भारत में होता है, लेकिन उनका विचार यह भी था कि पौरुष में हताश जब हिंदू जाति हो गया तो भक्ति और करुणा की ओर उनका ध्यान ले जाने के अतिरिक्त और कोई मार्ग नहीं बचा, उनके पास इसके सिवाय कोई और मार्ग था ही क्या। आगे बढ़िए तो कहता है कि संभवतः आचार्य शुक्ल उत्तर भारत की हिंदू जनता की पराजित मानसिकता को रेखांकित करना चाहते हो, जो कि भक्ति के प्रचार प्रसार के लिए अनुकूल भूमि है। तो ये सभी पॉइंट्स आपको नहीं देखने, यहाँ से कोई क्वेश्चन नहीं बनने वाले हैं। जहाँ से क्वेश्चन बनेगा वहाँ से आपको डिटेल से बताया जाएगा, आप वहाँ से उसको नोट कर लेंगे। तो चलिए आगे बढ़िए तो यहाँ से देखिए कहता है कि पंडित हजारी प्रसाद द्विवेदी के अनुसार भक्ति आंदोलन भारतीय चिंताधारा का भारतीय चिंता धारा का स्वाभाविक विकास है। उत्तर भारत के नाथ सिद्धों की साधना, अवतार लीला की अवधारणा और जातिगत कठोरता दक्षिण भारत से आई हुई भक्ति धारा में घुल मिल गई। द्विवेदी जी के अनुसार भक्ति आंदोलन और भक्ति काल का साहित्य लोको उन्मुख है। आप ये पॉइंट्स को आपको नोट करने हैं, ये पॉइंट्स आपको नोट करने हैं। देखिए यहाँ पे हजारी प्रसाद द्विवेदी जी कहते हैं कि जो भक्ति आंदोलन आया और भारतीय भारतीय चिंताधारा का एक स्वाभाविक विकास है, यानी कि जब भारतीय जो थे वे चिंता में आकर अपने विकास की ओर बढ़ रहे थे, और लेकिन रामचंद्र शुक्ल मानते हैं कि ऐसा नहीं था, और रामचंद्र शुक्ल कहते हैं कि यह जो था वह मुसलमानों के जो विजेता बन रहे थे उसके कारण यहाँ पे भक्ति काल या भक्ति आंदोलन समय आया। तो ध्यान रखेंगे दोनों पॉइंट्स को आप। तो कहता है आगे कि वह करुणा एवं पारदर्शिता से युक्त है। द्विवेदी जी द्विवेदी जी कबीर की तेजस तेजस्विता को जुलाहा जाति की सामाजिक मर्यादा के प्रति असंतोष की भावना से जोड़ते हैं। हिंदुओं की पराजित भावना भक्ति का कारण होती तो वह उत्तर भारत में पहले आती। ये कहते हैं कि अगर मान लीजिए कि हिंदू की हिंदू जाति की जो पराजित हो रही थी, अगर उसकी भावना देखें तो यहाँ सबसे पहले जो आना चाहिए था वह उत्तर भारत में आना चाहिए था, लेकिन ऐसा हुआ नहीं दक्षिण भारत से। और ये भी उन्होंने स्पष्ट करने की कोशिश की है कि कबीर दास जी थे या जो कबीर थे वे जुलाहा जाति के से बिलोंग करते थे, फिर भी सामाजिक जो मर्यादा था उनके प्रति असंतोष की भावना था। वे कभी अपने जाति को लेकर या कभी अपने जाति को ज़्यादा प्रशंसा न दे करके उन्होंने ऐसा नहीं कहा कि सिर्फ मुस्लिम जाति को आगे बढ़ाया जाए या मुस्लिम धर्म को। तो यहाँ से यह स्पष्ट करने की कोशिश करें हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी जी। चलिए आगे की ओर बढ़िए तो यहाँ से देखिए कहता है कि इसी बीच मध्यकाल पर काम करने वाले इतिहासकारों विशेषतः इरफान हबीब, देखिए यहाँ से विशेषतः इरफान हबीब और रामशरण शर्मा ने अपने कार्यों से इस क्षेत्र पर ऐसा प्रकाश डाला है कि हिंदी के भक्ति काव्य के विषय में हमें नई बातों का पता चलता है। इरफान हबीब के अनुसार उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन की निर्गुण धारा के उत्थान में शिल्पियों और जाटों किसानों की प्रमुख भूमिका रही है। वे निर्गुण धारा को एकेश्वरवादी धारा कहते हैं। ध्यान रखेंगे, ये निर्गुण धारा को एकेश्वरवादी धारा कहते हैं और ये कौन कहते हैं तो आप ध्यान रखेंगे रामशरण शर्मा। ध्यान रखेंगे, यहाँ से आप ध्यान रखेंगे। तेरहवीं चौदहवीं शताब्दी में नए शासकों की सत्ता स्थापित होने पर विलास सामग्री और सुविधाओं की मांग बढ़ी। केंद्रीय सत्ता खिलजी, देखिए यहाँ से केंद्रीय सत्ता खिलजी तुगलक सूरी शासकों की स्थापित होने पर सड़कों भवनों आदि का निर्माण तेजी से होने लगा। इस अवर्ण शिल्पियों की आर्थिक स्थिति में सुधार हुई सुधार हुआ। आर्थिक स्थिति बेहतर होने पर उसमें अपनी सामाजिक मर्यादा को ऊपर उठाने की भावना पैदा हुई। निर्गुण निर्गुण पंथ के अवर्ण संतों की भावना का सामाजिक आधार यही था। ध्यान रखेंगे, निर्गुण जो पंथ थे उनके अवर्ण संतों की भावना का जो सामाजिक आधार यही था। तो आप यहाँ से इस पॉइंट को सिर्फ नोट रखेंगे। चलिए आगे की ओर बढ़िए। इस देश में जुलाहों की आर्थिक स्थिति, इस देश में जुलाहों की आर्थिक स्थिति प्राचीनतर काल से अच्छी रही है। उनमें अपनी सामाजिक मर्यादा के प्रति असंतोष का भावना भी पहले से रहा है। तेरहवीं चौदहवीं शताब्दी में उसके साथ साथ अन्य अवर्ण शिल्पियों की स्थिति भी बेहतर हुई होगी। खेतों की सिंचाई के नए तरीकों के उपयोग के कारण इरफान हबीब के अनुसार जाटों किसानों की स्थिति भी बेहतर हुई होगी। और किसान और ठीक इसी समय दक्षिण भारत में प्रवाहित दर्शन और विचारधारा ने भक्ति आंदोलन को तेजी से प्रचारित प्रसारित किया। देखिए यहाँ से सभी लोग का अपना अपना मत है, सभी लोग सभी तरह के मत दे रहे हैं। रामचंद्र शुक्ल कुछ दिए, हजारी प्रसाद कुछ दिए और यहाँ से इरफान हबीब के अनुसार कुछ और निकल कर आ रहा है आपके सामने। ये कहे कि अगर मान लीजिए कि अगर मुस्लिम जाति से भक्ति आंदोलन होता है या भक्ति काल की पीरियड आती है, तो क्या उस समय अगर यहाँ पे हम लोग देखें तो उस समय जब ये सभी खेतों की सिंचाई के लिए या बहुत ऐसे शासक आए, जैसे कि ऊपर हमने बात कर रखा था कि खिलजी आए, तुगलक आए, सूरी आए, तो ये सभी ने क्या किया, बहुत से ऐसे विकसित काम किया, निर्माण कराए, जिनमें सड़कों का, भवनों का, सिंचाई के लिए भी इन्होंने निर्माण कराया। तो ये सभी के लिए था। तो क्या सिर्फ मुस्लिम धर्म यहाँ से किस तरह से आगे बढ़ रहा था, तो ये यहाँ से बताने की कोशिश किया गया, प्रूव करने की कोशिश किया गया है। चलिए आगे की ओर बढ़िए तो कहता है यह तो उत्तर भारत की बात हुई, लेकिन यदि भक्ति आंदोलन की लहर दक्षिण भारत से उत्तर में आई तो हमें यह भी पता लगाना होगा कि दक्षिण भारत में वे कौन सी परिस्थितियां थी जिनके कारण भक्ति भावना ने वहां आंदोलन का रूप ग्रहण कर लिया। यहाँ से पॉइंट्स को आपको देख लेने अच्छे से। यहाँ से देखिए आपको कुछ पॉइंट्स समझाने की कोशिश किया गया है। यहाँ पे कहा गया कि यह तो उत्तर भारत की बात हुई, मतलब उत्तर भारत में इस तरह का कंडीशन था, लेकिन अगर हम लोग बात करें कि भक्ति आंदोलन की लहर दक्षिण भारत से उत्तर में आई तो यह भी पता लगाना बहुत ज़रूरी हो जाएगा कि यह कौन सी कारण थी जिसके कारण भक्ति भावना ने वहाँ आंदोलन का रूप ग्रहण कर लिया। तो चलिए आगे बढ़िए तो यहाँ से देखिए कहता है कि दक्षिण भारत में, देखिए यहाँ से, दक्षिण भारत में पहली शताब्दी के बाद अनेक शताब्दियों तक सत्ता पराक्रमी शासकों के हाथों में रही। परवर्ती चोल साम्राज्य के शासकों के पहले ही करिकाल, करिकाल यानी चोलवंशी शासक ने कावेरी के जल को नियंत्रित करके सिंचाई की बेहतर व्यवस्था की। श्रीलंका में युद्धबंदियों से कावेरी के मुहाने पर पुनः पुहार का बंदरगाह तैयार कराया गया। उसके राज्य में व्यापार उद्योग की अभूतपूर्व उन्नति हुई। पल्लव शासक नरसिंह वर्मन ने स्थापत्य को अभूतपूर्व बढ़ावा दिया। उसने कांची का राजसिंहेश्वर, देखिए उसने कांची का राजसिंहेश्वर मंदिर बनवाया। उसके राज्य में शिल्पियों का सम्मान बहुत बढ़ा। बुनकरों को दक्षिण दक्षिण में वैश्यों व्यापारियों जैसे सम्मान मिला। तो यहाँ से देख रहे हैं आप कि किस तरह से उस समय यहाँ पे मंदिर बनाए जा रहे थे, वहाँ पे सड़क बनाए जा रहे थे और किस तरह से सिंचाई की व्यवस्था भी की जा रही थी जो कावेरी जल को नियंत्रित करके बनाया गया था। तो यहाँ से किस तरह से आखिर जो भक्ति भावना था वह आंदोलन में चेंज हो गया, किस तरह से हो गया, तो आप यहाँ से देख रहे हैं पॉइंट्स को। चलिए आगे की ओर बढ़िए तो कहते हैं, कहता है यहाँ से कि इन सब से प्रकट है कि उत्तर भारत में शिल्पियों और किसानों की आर्थिक आर्थिक बेहतरी बेहतरी से काफ़ी पहले दक्षिण भारत के शिल्पियों और किसानों की आर्थिक स्थिति बेहतर हो गई थी। भक्ति के आद्य आचार्य रामानुज कांचीपुरम के ही थे, ध्यान रखेंगे आप, ये पॉइंट्स याद रखेंगे, कांचीपुरम के ही थे। उनके एक गुरु कांचीपुरम शूद्र थे। अलवार संत अलवार दक्षिण के प्रारंभिक भक्ति कवि थे। आप ये पॉइंट्स आपको नोट करना है कि अलवार दक्षिण भारत के प्रारंभिक भक्त कवि थे। उनमें से उनमें से अनेक अवर्ण थे। एक महिला भक्त अंदाल थी, ये भी आपको याद रखना है, जिन्हें दक्षिण का मीरा कहा जाना चाहिए। ध्यान रखेंगे ये पॉइंट्स को। एक महिला भक्त अंदाल थी जिन्हें दक्षिण का मीरा कहा जाना चाहिए, ध्यान रखेंगे। वे मीरा के कई शताब्दियों पूर्व की थी, ध्यान रखेंगे। हम जानते हैं कि हम जानते हैं कि हिंदी के भक्ति काव्य के अवर्णों और नारियों का सर्वाधिक महत्वपूर्ण योगदान है। भक्ति काल के बाद फिर आधुनिक काल में ऊपर की बातें उस सामाजिक आर्थिक स्थिति को प्रकट करती है जिसने, देखिए यहाँ से करती है, जिसने जिसने शिल्पियों और वर्णों सामाजिक मर्यादा की दृष्टि से ऊपर उठने की प्रेरणा दी, लेकिन यह बिना किसी पुष्ट विचारधारा के संभव नहीं था। रामानुजाचार्य ग्यारहवीं सदी, रामानुजाचार्य ग्यारहवीं सदी का दृष्टि विशिष्ट द्वैत दर्शन भक्ति का दार्शनिक या विचार विचारधारात्मक आधार प्रस्तुत करता है। आप ये पॉइंट्स यहाँ से यहाँ तक के पॉइंट्स को आपको नोट करने हैं, ध्यान रखेंगे। चलिए आगे की ओर बढ़िए तो यहाँ से देखिए कहता है कि विशिष्ट द्वैत शांकर अद्वैत की तरह जगत को मिथ्य नहीं मानता। रामानुज का ब्रह्मा विशेषण से यह ब्रह्मा विशेषण से युक्त अर्थात विशिष्ट है। उनके अनुसार जगत मिथ्या नहीं वास्तविक है। ब्रह्मा जीव और जगत को धारण करता हुआ उसका नियमन करता है। जगत को वास्तविक मानकर उसको महत्व देने में ही देने में ही भक देने में ही भक्ति की लोको उन्मुखता निहित है। यदि लोक सत्य है तो लोक पीड़ा उपेक्षणीय नहीं। भक्तों को भक्तों ने लोक पीड़ा को इतना महत्व नहीं दिया है, इसलिए वे करुणा के अन्यतम रचनाकार हैं। ध्यान रखेंगे। कहा जाता है, देखिए यहाँ से कहा जाता है कि भक्ति द्रविड़ उपजी राय उपजी लाए रामानंद। ध्यान रखेंगे, भक्ति द्रविड़ उपजी लाए रामानंद। रामानंद का जो समय अवधि यहाँ से आप देख सकते हैं चौदह सौ से चौदह सौ सत्तर। रामानुज के रामानुज की ही परंपरा के आचार्य थे। ध्यान रखेंगे, रामानंद रामानुज की ही परंपरा के आचार्य थे। भक्ति साधना के रूप में तो पहले से ही थी। रामानुजाचार्य ने उसे लोको उन्मुख बनाकर दार्शनिक वैचारिक आधार दिया और रामानंद के व्यक्तित्व से वह उत्तर भारत में आंदोलन और साहित्य साहित्य का स्रोत साहित्य का स्रोत देखिए यहाँ से आगे बढ़िए, साहित्य का स्रोत बनी। एक महत्वपूर्ण बात देखिए यहाँ से, एक महत्वपूर्ण बात यह है कि आधुनिक भारतीय भाषा हिंदी और हिंदी और अन्य, देखिए यहाँ से, हिंदी और अन्य भारतीय भाषा धार्मिक वांग्मय की अभिव्यक्ति का माध्यम बनी। नाथ सिद्धों की साधना में अंत साधना पर बहुत बल था। सरहप्पा सहज, देखिए यहाँ से, सरहप्पा सहज साधना के विश्वासी साधक थे। वे माया को भी तो माया को भी तो त्याज नहीं मानते थे, त्याज्य नहीं मानते थे। उनके यहाँ चित्त की निर्मलता और करुणा को महत्व दिया गया है। नाथ ब्रह्मचार्य का विरोध करते थे। उनकी साधना भक्ति भावना में घुल मिल गई। फलतः उत्तर फलतः यहाँ से देखिए, फलतः उत्तर भारत में आकर भक्ति साधना उतनी ही निरीह नहीं रह गई, वह वर्ण व्यवस्था और कर्मकांड के प्रति आक्रामक बनी। उत्तर भारत में सूफी साधना के रूप में इस्लाम की इस्लाम भी भक्ति भक्ति मार्ग का सहचर बना। तो ये सभी यहाँ से आपको कुछ बनने वाले ऑब्जेक्टिव प्रश्न नहीं है जिससे प्रश्न में आए, एग्जाम में आए। तो चलिए आगे की ओर बढ़िए। तो यहाँ से अब हम लोग देखेंगे कि भक्ति की धाराएं विभिन्न संप्रदाय, किस तरह से भक्ति की धारा आती है और किस तरह से संप्रदाय होता है। तो आइए देखते हैं यहाँ से हम लोग डिटेल से। कहता है कि भक्ति की दो धाराएं प्रवाहित हुई, एक तो निर्गुण और दूसरा सगुण। ये पॉइंट्स आपको नोट करने हैं कि भक्ति की दो धाराएं थी, एक तो निर्गुण और दूसरा सगुण। निर्गुण और सगुण धारा में अंतर इस बात की नहीं है कि निर्गुणियों ने राम गुणहीन है और सगुण मत सगुण और सगुण मतवादियों के राम या कृष्ण गुण सहित है। निर्गुण का अर्थ देखिए यहाँ से, निर्गुण का अर्थ संतों के यहाँ गुण रहित नहीं, गुणातीत है। निर्गुण और सगुण मतवाद का अंतर अवतार या अवतार एवं लीला की दो अवधारणाओं को लेकर है। निर्गुण मत के इष्ट भी कृपालु, देखिए यहाँ से, निर्गुण मत के इष्ट भी कृपालु, सहृदय, दयावान, करुणाकर हैं। वे भी मानवीय भावनाओं से युक्त हैं, किंतु वे न अवतार ग्रहण करते हैं न लीला। यहाँ से सिर्फ दोनों के बीच में अंतर दिखाया गया है, न लीला। वे निराकार हैं, सगुण वे निराकार हैं। सगुण मत के इष्ट अवतार लेते हैं, दुष्टों का दमन करते हैं, साधुओं की रक्षा करते हैं और अपनी लीला से भक्तों के चित्त का रंजन करते हैं। ये पॉइंट्स आप नोट कर लेंगे, कभी-कभी पूछ लिया जाएगा तो याद रखेंगे। अतः सगुण मतवाद में विष्णु के 24 अवतारों में से अनेक की उपासना होती है। यद्यपि सर्वाधिक लोकप्रिय और लोकपूजित अवतार राम एवं कृष्ण ही हैं। तो ये भी पॉइंट्स आपको याद रखने हैं कि सगुण मतवाद में विष्णु के 24 अवतारों में से अनेक की उपासना की जाती है। चलिए आगे बढ़िए तो निर्गुण एवं सगुण दो प्रकार की भक्ति का मुख्य लक्षण है। यहाँ से देख रहे हैं आप, जिसमें भागवत विषयक रति एवं अन्यायता, नाथ सिद्धों के आसन पर प्राणायाम, सहज समाधि, शरीर पर प्राण, मन वाणी के अचलांतता का योग सब इसी महाराग में विलीन हो गए हैं। भक्ति के अनेक संप्रदाय, उनमें चार प्रमुख संप्रदाय संप्रदाय और उनके आचार्यों का परिचय संक्षेप में दिया जा रहा है, जिसमें आप देख सकते हैं ये चारों संप्रदाय यह है। एक श्री संप्रदाय, ब्रह्मा संप्रदाय, रुद्र संप्रदाय, सनकादि या इनको निर्वाक भी कहा जाता है। तो आइए ये चारों संप्रदाय को डिटेल से देखते हैं। चलिए यहाँ पे देख रहे हैं आप लोग, यह जो पहला यहाँ से आपको दिखाई दे रहा श्री संप्रदाय, तो यहाँ से आप ये पॉइंट्स को नोट करना है कि श्री संप्रदाय के जो आचार्य थे ये रामानुजाचार्य थे। कहा जाता है कि लक्ष्मी ने इन्हें जिस मत का उपदेश दिया उसी के आधार पर इन्होंने अपने मत का परिवर्तन किया, इसलिए इन्हें इसलिए इनके संप्रदाय को श्री संप्रदाय कहा जाता है। ये पॉइंट्स आपको नोट कर रहे हैं यहाँ तक के पूरे पॉइंट्स को। चलिए आगे बढ़िए तो कहता है आगे कि इन्हीं की परंपरा में रामानंद हुए, यानी कहने का मतलब जो रामानुजाचार्य थे इन्हीं की परंपरा में कौन उपजे, तो रामानंद जी उपजे। रामानंद प्रयाग में उत्पन्न हुए थे। रामानंद का जो जन्म हुआ था वह कहाँ हुआ था, तो प्रयाग में हुआ था। और इनके गुरु देख सकते हैं, इनके गुरु इनके गुरु का जो नाम था वह राघवानंद था। ध्यान रखेंगे, इनके जो गुरु का नाम था वह राघवानंद था। रामानंद संस्कृत के पंडित, रामानंद संस्कृत के पंडित उच्च कुल उत्पन्न ब्राह्मण ब्राह्मण थे। ध्यान रखेंगे, जो रामानंद थे वे ब्राह्मण थे, किंतु वे आकाश धर्मा गुरु भी थे। ये भी आपको याद रखने हैं, वे आकाश धर्मा गुरु भी थे। उन्होंने अवर्ण स्वर्ण स्त्री पुरुष राजा रंग सभी को शिष्य बनाया था। उनका विचार था कि ऋषियों के नाम पर गोत्र और परिवार बन सकते हैं, तो ऋषियों को भी पूजित पूजित परमेश्वर के नाम पर सब का परिचय क्यों नहीं दिया जा सकता है। इसी प्रकार सभी भाई भाई इसी प्रकार सभी भाई भाई हैं, सभी एक जाति के हैं। श्रेष्ठता भक्ति श्रेष्ठता भक्ति से होती है, जाति से नहीं। ये कौन बोले? तो ये रामानंद जी बोलते हैं। चलिए आगे बढ़िए, तो इनके जो बारह शिष्य थे वे इस प्रकार हैं, याद रखेंगे। इनके बारह शिष्य को आप यहाँ से ये पॉइंट्स को हाईलाइट करके नोट कर लेंगे, जिनमें रैदास की बात किया गया है, कबीर, धन्ना, सेना, पीपा, भावानंद, नरहयानंद, सुखानंद, अनंता अनंतनंद, देखिए यहाँ से अनंतनंद, सुरसुरानंद, पद्मावती और सुरसुरी, ये इनके बारह शिष्य हैं। आप ये बारहों शिष्यों को आप लोग याद रखेंगे, पूछ लिया जाता है एग्जाम में। रामानंद के रचनात्मक व्यक्तित्व का अत्यंत महत्वपूर्ण पक्ष यह है कि उन्होंने हिंदी को अपने मत का प्रचार, अपने मत के प्रचार का माध्यम बनाया था। ध्यान रखेंगे, ये जो अपने प्रचार किए थे ये हिंदी में ही इन्होंने प्रचार किया था। अगला जो हम लोग देखने वाले हैं वो ब्रह्मा संप्रदाय है। तो आइए ब्रह्मा संप्रदाय को देख लेते हैं। ब्रह्मा संप्रदाय के जो प्रवर्तक थे उनका नाम था माधवाचार्य, ध्यान रखेंगे। और उनका जो जन्म हुआ वह गुजरात में हुआ था। चैतन्य महाप्रभु पहले इसी संप्रदाय में दीक्षित हुए थे। इस संप्रदाय का सीधा संबंध हिंदी साहित्य से नहीं है। आप इस आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट यह लाइन है कि यह जो संप्रदाय है, यह जो संप्रदाय है यानी ब्रह्मा संप्रदाय, इसका हिंदी साहित्य से कोई संबंध नहीं है। चलिए आगे बढ़िए, तो अगला हम लोग जो देखने वाले हैं वह रुद्र संप्रदाय है। तो कहता है कि इसके प्रवर्तक जो थे वे विष्णु स्वामी थे। वस्तुतः यह महाप्रभु वल्लभाचार्य के पुष्टि संप्रदाय के, देखिए यहाँ से प्रवर्तक विष्णु स्वामी थे, वस्तुतः यह महाप्रभु वल्लभाचार्य के पुष्टि संप्रदाय के रूप में हिंदी में जीवित हैं। जिस प्रकार रामानंद ने राम की उपासना पर बल दिया, उसी प्रकार वल्लभाचार्य ने कृष्ण की उपासना पर बल दिया। तो यहाँ से यह कई बार पूछा जा चुका है प्यारे साथियों, आप ध्यान रखेंगे कि रुद्र संप्रदाय के प्रवर्तक कौन थे। उन्होंने प्रेम लक्षणा भक्ति ग्रहण की, भगवान के अनुग्रह के भरोसे नित्य लीला में प्रवेश करना जीव का लक्ष्य माना। सूरदास एवं अष्टछाप के कवियों पर इसी संप्रदाय का प्रभाव भी रहा है। ध्यान रखेंगे, जो अष्टछाप के कवि हैं इन्हीं का प्रभाव रहा है। चलिए आगे की ओर बढ़िए, तो यहाँ से देखिए कहता है कि वल्लभाचार्य ने देश का काफ़ी भ्रमण किया था। वल्लभाचार्य जी थे वह देश में काफ़ी भ्रमण किए थे।
वे महान विद्वान एवं दार्शनिक थे। उनका व्यक्तित्व अत्यंत लोकप्रिय एवं मानवीय रहा होगा। उनके जीवन की जो बातें इधर उधर बिखरी मिलती है, उनसे लगता है कि मानव में मानव में उनकी गहन पैठ रही होगी। तो आप ध्यान रखेंगे ये सभी पॉइंट्स को। तो चलिए अगला जो हम लोग देखने वाले हैं वह सनकादि संप्रदाय देख लेते हैं। तो कहता है कि यह निम्बार्काचार्य द्वारा प्रवर्तित है। हिंदी भक्ति साहित्य को प्रभावित करने वाले राधा बल्लभी संप्रदाय का संबंध इसी से जोड़ा जाता है। राधा बल्लभी संप्रदाय के प्रवर्तक गोसाई हित गोसाई हित हरिवंश का जन्म 1502 में मथुरा के पास बांध गांव में हुआ। कहा जाता है कि हित हरिवंश पहले माधवानुयायी थे और माधवानुयायी थे, इसमें राधा की प्रधानता है। तो आपको यहाँ से क्या क्या नोट करने हैं? सबसे पहले तो यह नोट करने हैं कि यह निम्बार्काचार्य द्वारा प्रवर्तित है, यानी निम्बार्काचार्य इसको आगे की ओर बढ़ाएं। और यहाँ तक कि इसमें जो कहा गया कि राधा बल्लभी संप्रदाय के प्रवर्तक, राधा बल्लभी जो संप्रदाय के प्रवर्तक थे वे हित हरि गोसाई हित हरिवंश थे, जिनका जन्म कहाँ हुआ था? मथुरा में। और हित हरिवंश पहले माधवानुयायी थे, यानी माधवाचार्य के ये अनुयायी थे। तो यहाँ तक के पॉइंट्स हम लोगों ने देखा। तो अगला जो हम लोग पॉइंट्स देखने वाले हैं वे सूफी साधना को देखेंगे। तो चलिए यहाँ से हम लोग शुरू करते हैं सूफी साधना को। तो कहता है कि भक्ति आंदोलन इतना व्यापक एवं मानवीय था कि इनमें हिंदुओं के साथ इनमें हिंदुओं के साथ क्या होता था, मुसलमान भी आए। जो सूफी आंदोलन थे इसमें हिंदुओं के साथ साथ मुसलमान भी आए। देखिए कौन कौन आए, तो यहाँ से आप देख सकते हैं। तो कहता है कि सूफी यद्यपि इस्लामी मतानुयायी है, किंतु अपने दर्शन एवं साधना पद्धति के आधार कारण भक्ति आंदोलन में गणनीय है। इस्लाम एकेश्वरवादी है, ध्यान रखेंगे, किंतु सूफी संतों ने अनहलक अर्थात मैं ब्रह्मा हूँ की घोषणा की। यह बात अद्वैत में मिलती जुलती है। सूफी साधना के अनुसार मनुष्य को मनुष्य के चार विभाग हैं, ध्यान रखेंगे। सूफी साधना के अनुसार मनुष्य की कितने विभाग हैं? चार विभाग। तो आइए देख लेते हैं। नंबर फर्स्ट विभाग यहाँ पे दिया गया नफ्स यानी इंद्रिय। नंबर सेकंड दिया गया अक्ल बुद्धि या माया। नंबर थ्री दिया गया क्लब यानी हृदय। और नंबर फोर दिया गया रूह या आत्मा। ये मनुष्य के चार विभाग होते हैं। यह साधना नफ्स और अकल को दबाकर कल्ब की स्थापना से रूह की प्राप्ति पर बल देती है। हृदय रूपी दर्पण में परम सत्ता का प्रतिबिंबित अभि अभिसारित होता है। यह दर्पण जितना ही निर्मल होगा रूप उतना ही स्पष्ट होगा। अर्थात सूफी साधना ही हृदय की साधना है, इसी से वह भक्ति है। आचार्य शुक्ल ने, देखिए यहाँ से आचार्य शुक्ल ने, शुक्ल कहने का मतलब आरसीएस रामचंद्र शुक्ल, ध्यान रखेंगे। रामचंद्र शुक्ल ने इसीलिए जायसी आदि सूफी कवियों को कबीर, सूर, तुलसी की कोटि में रखा है। यह बात भी महत्वपूर्ण है कि सूफी संतों में भी प्राय निम्न वर्ग के लोग थे और इनमें और इनमें देखिए यहाँ से रगबिया जैसी महिला साधिका प्रसिद्ध है, ध्यान रखेंगे। मुल्ला दाऊद तेरह सौ उनासी हिंदी के प्रथम सूफी कवि थे। आप ध्यान रखेंगे, इसको इसको नोट भी कर लें कि मुल्ला दाऊद जो थे उनका तेरह सौ उनासी जो हिंदी के प्रथम सूफी कवि थे।
सूफी कवियों की परंपरा 19वीं सदी तक मिलती है। सूफी साधना का प्रवेश इसी देश में 12वीं सदी में मोइनुद्दीन चिश्ती के समय से माना जाता है। ध्यान रखेंगे, यह जो प्रवेश माना जाता है 12वीं सदी से, किसके समय से, तो मोइनुद्दीन चिश्ती के समय से माना जाता है। सूफी साधना के चार संप्रदाय ये भी आपको नोट करने हैं और कौन कौन से यहाँ पे आप देख सकते हैं। एक तो यहाँ से आपको दिखाया गया चिश्ती, सेकंड दिखाया गया सोहराबादी, थ्री दिखाया गया कादरी और फोर में दिखाया गया नक्शबंदी। हिंदी का सूफी काव्य अवधी भाषा में रचित मिलता है। सूफी मुसलमान सूफी मुसलमान थे, लेकिन उन्होंने हिंदू घरों में प्रचलित कथा कहानियों को अपने काव्य का आधार बनाया। उनकी भाषा और वर्णन में भारतीय संस्कृति रची बसी है। प्रेम के पीर की व्यंजना इसकी विशेषता है। तो ये आपको सारे पॉइंट्स रखने हैं। अगला दिन हम लोग देखने वाले हैं अन्य मत को। जी हाँ, अगला दिन हम लोग देखेंगे अन्य मत को। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर अगले वीडियो में आपसे मुलाकात होगी। और अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लो, और किसी तरह की कोई आपत्ति है, किसी तरह की कोई त्रुटि है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट अवश्य करें, ताकि हम आपके सॉल्यूशन, हम आपके जो प्रश्न है उनको जवाब सही सही से दे सके, आपको कुछ हेल्प कर सके। बस आज के लिए इतना ही। Thanks for watching, take care, bye bye.